सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा, जेंग इमॉर्टल मेंशन का टेम्पररी ओनर बन चुका था, जहां उसे आफू कल्टीवेशन ड्राइंग दिखाता है, जिसमें से एक ड्राइंग चमकने लग जाती है जो मेंशन के फर्स्ट ओनर की ड्राइंग थी। इसके बाद जेंग को उस ड्राइंग की पावर मिल जाती है और वो फर्स्ट लेयर इनेट रियल्म में पहुंच जाता है। तभी उसे जेड पेंडेंट से पता चलता है कि लो यान के ऊपर क्विजी ने अटैक कर दिया है और उसे अपने साथ लेकर जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी जेंग वहां पहुंचकर उसे रोकता है और उसके डीमंस से लड़ता है। जेंग और यानर मिलकर डीमंस को हरा देते हैं, लेकिन क्विजी उसके बाद तियानवे को जेंग से लड़ने के लिए बुला लेता है। फिर अब हम जेंग को देखते हैं जो तियानवे को देखकर हैरान हो गया था। वो कहता है कि तियानवे तो बेदी सिटी में मारा गया था, तो वापस जिंदा कैसे हो सकता है। यह सुनकर क्विजी पहले अपने थ्रोन को वहां बुलाता है और फिर उसके ऊपर बैठकर जेंग से कहता है कि तियानवे बेदी सिटी के हार्ट को डिस्ट्रॉय करके मरा था, इसीलिए वो सभी डीमंस के लिए हीरो था। मैंने उसके ट्रू एसेंस का यूज करके उसकी बॉडी को फिर से रिस्टोर कर दिया, जिससे वो हमेशा डीमंस के लिए लड़ता रहे। यह सुनकर जेंग कहता है कि मौत के बाद भी तुमने उसे आराम से नहीं मरने दिया, मुझे तो इसके ऊपर दया आ रही है। यह सुनकर क्विजी कहता है कि आराम से तो सभी इंसान मरेंगे, जब मैं मेरा डीमंस का किंगडम बनाऊंगा तो मैं सभी इंसानों को अपने पैरों से कुचल दूंगा। यह सुनकर जेंग क्विजी से कहता है कि मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि जब तक मैं और मेरे जैसे हजारों इंसान जिंदा है, हम तुम्हें कभी ऐसा नहीं करने देंगे। यह सुनकर क्विजी हंसता है और तियानवे को उसका वेपन जो एक स्टाफ था वो दे देता है और उसे जेंग को मारने का ऑर्डर दे देता है, जिससे अब वो अपना स्टाफ लेकर जेंग के ऊपर अटैक कर देता है। तियानवे को अपनी ओर आता देख अब जेंग भी उसके ऊपर अटैक कर देता है। तियानवे अब पहले बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका था, इसलिए जेंग उसे मारने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो तियानवे को एक भी बार हिट नहीं कर पा रहा था। तभी अब तियानवे उसे एक माउंटेन की चट्टान पर फेंक देता है और उसके ऊपर अटैक कर देता है। जेंग उसके अटैक को रोक लेता है, लेकिन उसे धक्का नहीं दे पा रहा था। वो सोचता है कि तियानवे तो मरने के बाद और भी ज्यादा पावरफुल हो गया है। तभी अब यानर वहां आकर तियानवे के ऊपर अटैक करती है और उसे अपनी ओर खींचकर जेंग को बचा लेती है। इसीलिए अब जेंग को तियानवे के ऊपर अटैक करने का वक्त मिल जाता है और वो यानर को पीछे से हटने के लिए कहकर अपनी डिवाइन डेमोनिक फिस्ट से तियानवे को मारता है, जिससे वो नहीं बच पाता और वहाँ बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिससे तियानवे जमीन पर गिर जाता है। उसकी सभी हड्डियां टूट चुकी थी, लेकिन कुछ ही देर में वो फिर से ठीक हो गया था। यह देखकर जेंग यानर से कहता है कि तियानवे बहुत ज्यादा पावरफुल है, इसीलिए हमें अलग अलग होकर इसके ऊपर अटैक करके इसे खत्म करना होगा। यह कहकर जेंग तियानवे पर अटैक करता है, लेकिन अब वो और ज्यादा पावरफुल हो चुका था। वो जेंग का हाथ पकड़कर उसके अटैक को रोक लेता है, इसीलिए अब जेंग तियानवे के ऊपर अपने स्टारलिंग थॉर्न स्पीड मुंह से अटैक करता है। पर अब जेंग के स्पीड थॉर्न से उसे कुछ नहीं होता, क्योंकि तियानवे के पास कोई स्पीड नहीं थी। वो एक मरा हुआ ज़ॉम्बी था जिसे क्विजी कंट्रोल कर रहा था। तभी अब यानर वहां आकर दूसरी ओर से तियानवे के ऊपर अटैक कर देती है। वो अपने फॉरबिडन टेक्निक थंडर ग्लिमर्स से उसके ऊपर अटैक करती है, जिससे वहाँ एक स्पेरो आ जाती है और तियानवे पर अटैक करती है। तियानवे अपने स्टाफ से उस स्पेरो को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन स्पेरो के अटैक से तियानवे का स्टाफ टूट जाता है और तभी अब जेंग अपने डिवाइन डेमोनिक फिस्ट से तियानवे के पेट पर पंच मारता है, जिससे वहाँ फिर से बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है। लेकिन हम देखते हैं कि तियानवे फिर से ठीक हो रहा है और इस बार वो और ज्यादा पावरफुल और बड़ा हो गया था, इसीलिए अब जेंग फिर से उसके ऊपर अटैक करने के लिए जाता है। लेकिन अब तियानवे अपने दोनों हाथों के बीच उसे दबा लेता है। जेंग अपने दोनों हाथों से उसके हाथों को धक्का देकर उसे रोक लेता है, लेकिन अब जेंग वहां से निकल नहीं पा रहा था। यह देखकर कुइजी जेंग से कहता है कि अब मेरा पेशेंस खत्म हो रहा है, मुझे बताओ कि तुम सरेंडर कर रहे हो या नहीं। यह सुनकर लोयान कुइजी से कहती है कि तुम्हें एस्टीम इन फिजिक चाहिए, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ, तुम मेरे भाई को छोड़ दो। यह सुनकर कुइजी लोयान से कहता है कि अब मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, मुझे जानना है कि वो हार मानेगा या नहीं। ये खेल तब तक चलेगा जब तक ये हार नहीं मान लेता। ये सुनकर जेंग कुइजी से कहता है कि मैं कभी हार नहीं मानूंगा और तुम्हारे मरने से पहले नहीं मरूंगा। ये कहकर जेंग लो जेंग से कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम इस डीमन के आगे मत झुकना। ये सुनकर कुइजी हंसता है और जेंग से कहता है कि इंसान लालची होते हैं और इसी का फायदा उनके दुश्मन उठाते हैं, लेकिन डीमंस बस एक ही चीज जानते हैं, वो सबसे ज्यादा पावरफुल और स्ट्रॉन्ग के लिए लॉयल रहते हैं और मरने तक उसके लिए लॉयल रहते हैं। यह सुनकर जेंग कहता है कि बिना इम्यूनिटी के स्ट्रॉन्ग बनना बस दुनिया पर बोझ बनना होता है। जेंग अभी भी तियानवे के हाथों से नहीं निकल सका था, वो लगातार अपनी पावर से तियानवे के हाथों को रोके हुए था। तभी आप जेंग से कहता है कि अगर आप इस डीमन को ऐसे ही रोक कर रखोगे तो आपकी बॉडी ज्यादा देर तक आपका साथ नहीं देगी। आप की बात सुनकर जेंग उसे कहता है कि मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है कि मेरी बॉडी साथ देती है या नहीं, मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। तभी अब हमें लोयान को दिखाया जाता है जो जेंग को बचाने के लिए एक टेक्निक का यूज करने लगती है, जिसकी मदद से वो अपनी कुछ पावर जेंग की बॉडी में ट्रांसफर कर सकती थी। लेकिन अब जेंग यानर को देखकर उसे कहता है कि इस मूव का यूज मत करो, इससे तुम्हारा लाइफ स्पेन कम हो जाएगा। लेकिन अब यानर जेंग की बात नहीं मानती और अपनी कुछ एनर्जी को जेंग में ट्रांसफर कर देती है, जिससे जेंग की पावर्स बढ़ जाती है और वो तियानवे के हाथों को दूर करके अपनी ड्रैगन स्केल पावर से तियानवे के सर पर पंच मारता है और उसके स्कल को तोड़कर दूसरी ओर निकल जाता है। तियानवे का सर फट गया था, इसलिए वो मर जाता है। और इसके बाद अब जेंग कुइजी के ऊपर अटैक करने के लिए जाने लगता है। वो उसे पंच मारने के लिए उसके करीब आता है, लेकिन कुइजी बहुत आसानी से उसे मारकर नीचे गिरा देता है। यानर ने अपनी पावर जेंग को दे दी थी, इसीलिए वो कमजोर हो गई थी, इसीलिए जेंग उसे पकड़कर नीचे जमीन पर लेकर आता है, जहां वो जेंग से पूछती है कि क्या हम जीत गए। तो अब कुइजी उससे कहता है।
कि तुम अभी भी अपनी जीत से बहुत दूर हो। ये कहकर वो आसमान में एक बहुत बड़े स्टोन व्हील को बुला लेता है और जेंग से कहता है कि तुम दोनों भाई बहन की परफॉर्मेंस को देखकर मुझे लगा कि मुझे तुम्हारे साथ और खेलना चाहिए। वो जेंग से पूछता है कि अगर मैं तुम्हें तुम्हारी सिस्टर और पूरे किंग सेक्ट के बीच किसी एक को चुनने के लिए कहूँ तो तुम किसे चुनोगे, तुम्हारे लिए कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यह सुनकर जेंग कुइजी से कहता है कि अब तुम क्या करना चाहते हो। तो अब कुइजी कहता है कि तुम्हें अपनी फैमिली और पूरे किंग सेक्ट में से किसी एक को चुनना होगा, एक और तुम्हारी फैमिली है और दूसरी ओर इंसानियत, तुम किसे चुनोगे। कुइजी की बात सुनकर जेंग कहता है कि तुम बहुत चालाक हो। तो अब कुइजी हंसकर कहता है कि क्या तुम इंसानियत को अपनाओगे या फिर अपनी फैमिली के लिए सब कुछ कुर्बान कर दोगे। तभी आप जेंग से कहता है कि कुइजी बहुत ज्यादा पावरफुल है, आप इसे अपने करंट स्टैंड से नहीं हरा सकते। यह सुनकर जेंग उदास हो जाता है। तभी अब यानर जेंग का नाइफ उठाती है और जेंग से कहती है कि आपको कुछ भी चुनने की कोई जरूरत नहीं है। वो कुइजी से कहती है कि तुम तुम्हारे प्लान को कभी भी पूरा नहीं कर सकोगे। ये कहकर वो नाइफ से खुद पर अटैक करने लगती है, लेकिन जेंग उसे रोक लेता है और नाइफ को उसे लेकर फेंक देता है। वो यानर से कहता है कि कुछ भी पागलपन मत करो। यानर की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो जेंग से कहती है कि आप उससे मत लड़ो, हम उसे नहीं हरा सकते। ये सुनकर जेंग यानर से कहता है कि मैंने डेढ़ से वादा किया है कि मैं हमेशा तुम्हारा ध्यान रखूंगा, तुम्हारे साथ पहले ही बहुत कुछ हो चुका है, इसीलिए अब मैं तुम्हें फिर से खोना नहीं चाहता। ये सब देखकर कुइजी जेंग से पूछता है कि क्या तुमने अपना डिसीजन ले लिया। तो अब जेंग कुइजी से कहता है कि तुम किसी को भी मारो, मैं तुम्हारे ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकता, लेकिन मैं अपने आप को कंट्रोल कर सकता हूँ। अगर तुम मेरे किंग सेक्ट या फिर यानर को हार्म करोगे तो मैं वो पहला इंसान होऊंगा जो तुम्हें मारूंगा। किंग यून सेक्ट के सभी डिसेबल और इंसान साथ मिलकर तुम्हारा मुकाबला करेंगे और एक ना एक दिन हम जरूर जीतेंगे। यह कहकर जेंग अपने यिन यांग ट्रांसफॉर्म मुंह का यूज करके कुइजी के ऊपर अटैक करता है। वो एक बहुत बड़ा एनर्जी बॉल बनाकर कुइजी की ओर फेंकता है, लेकिन अब कुइजी भी हंसता है और अपने थोन से खड़ा होकर अपनी सोर्स से जेंग के अटैक की एनर्जी बॉल को बीच में से काट देता है, जिसके बाद वो अपने बड़े अवतार से जेंग के ऊपर अटैक करता है, लेकिन जेंग और यानर उसके सामने से हटकर अटैक से बच जाते हैं। कुइजी उनसे कहता है कि एब्सोल्यूट स्टोन के सामने तुम एक चींटी की तरह हो। वो अपनी सोर्स को गायब कर देता है और जेंग से कहता है कि तुम डिसाइड नहीं कर पा रहे हो, इसीलिए तुम्हारी ओर से मैं डिसाइड कर लेता हूँ। यह कहकर वो जायंट व्हील को एक्टिवेट कर देता है जो बहुत सारी बड़ी बड़ी चट्टानों को अपनी ओर खींचता है और उन्हें एक साथ जोड़कर एक बड़ी स्टोन बॉल बना लेता है, जिसे वो जमीन पर गिराकर किंग यून सेक्ट को खत्म करना चाहता था। कुइजी उस बॉल को नीचे जेंग के ऊपर गिराता है, लेकिन अब जेंग अपनी पावर से उस बॉल को रोक लेता है। वो भी अब स्टोन बॉल के नीचे दब चुका था, इसीलिए यानर उसकी मदद करने के लिए कुइजी के ऊपर अटैक करती है, लेकिन कुइजी एक चेन को उसकी ओर भेजकर उसे पकड़ लेता है। और अब इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.